नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज आज मैं हूँ आपके साथ अंचुर। नमस्कार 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 आपके साथ अंचुर। के द्वारा सरकार को सत्ता में लाने के लिए भरपूर प्यास करके सत्ता में लाया गया। लेकिन जो सरकार ने बादा किया था कि 90 दिन में ग्रामड़ों सायों को नीमत किया जाएगा। उस बारे को बादा खलाभी करते हुए आज दनांक तक सरकार ने न कोई कदम उठाया है ना आगे भविस में कोई कदम उठाने के आसर नजर आ रहे हैं। इसलिए ग्रामड़ों सायक संगतन के प्रदेश कमेटी के आवान पर 16 से लेकर 23 अक्तुवर तक हम लोग कलंबर अर्टालों बेटे हुए हैं। नवाकत अनुवभा के अतिकारी सबलगड अंकिता धाकरे के आते ही प्रशासन सक्त हुआ है। जज्रियम अंकिता धाकरे के नर्देश पर नायब तहसिलदार नरेश शर्मा द्वारा करशियोपज मंडी में सत्खाद गुदाम पर नरिक्षन किया गया। सचालक को ख़वर मिलते ही गोदाम बंद करके भाग गया। इसके साथ सुनेरा रूड पर बिना किसी लाइसेंस के चिलर चलाता पाया गया। इस समद में खाद सुरक्षा धिकारियों ने चिलर सेंटर की जांच करने की बात कही। सभी कारवाहियों का प्रतिवितन कारवाई हेतु सबलगड को भीचा गया है। तता इसी के पास एक भगवती स्टोर करके पटागे का गोदाम है। उसे भी देखा जाएगा तता उसके दस्तावेज चेक किये जाएंगे कि उनकी निदर्दारे धनुमती क्या है। और उसके तारेतम में भी एक पास में चिलर प्राप्त हुआ है। तो फूड बाके दिकारियों को बिलाकर उस पर भी कारवाई क्रिये। और फिल्हाल के लिएज बुल्टिन मतना ही। क्या हुआ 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 है।